गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं सामान्य ज्ञान part three. Part one, part two पिछले वीडियो में आप देख सकते हैं। बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है हमारा, बिहार का राजकीय भाषा क्या है? तो बिहार का राजकीय भाषा जो है हमारा हिंदी और उर्दू है, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा ए नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बिहार का राजकीय वृक्ष कौन है? तो बिहार का राजकीय राजकीय वृक्ष जो है पीपल है, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा बी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बिहार का राजकीय पुष्प कौन है? तो बिहार का राजकीय पुष्प जो है गेंदा है, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा बी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिहार का राजकीय पशु कौन है? तो बिहार का राजकीय पशु जो है हमारा बैल है, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा बी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बिहार का राजकीय पक्षी कौन है? तो बिहार का राजकीय पक्षी जो है गौरैया है, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा डी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिहार का परमंडल है। तो बिहार का परमंडल जो है नौ है, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा सी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिहार का जिला है। तो बिहार में कितने ज़िले हैं? तो आपको बिहार में अड़तीस ज़िले हैं, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा डी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुआ? तो पटना उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में हुआ, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा ए नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में राज्यसभा की सीटें कितनी है? तो बिहार में राज्यसभा की सीटें जो है सोलह है, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा डी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संपूर्ण बिहार राज्य स्थित है। तो संपूर्ण बिहार राज्य जो स्थित है वो है मैदानी क्षेत्र, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा ए नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिहार में तेल शोधक कारखाना कहाँ है? तो बिहार में तेल शोधक कारखाना बरौनी में है, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा सी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नालंदा विश्वविद्यालय के विनाश के कारण थे। तो नालंदा विश्वविद्यालय के विनाश के कारण थे मुसलमान, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा ए नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार आने वाला पहला अंग्रेज यात्री था। तो बिहार आने वाला पहला अंग्रेज यात्री जो था राल्फ फिच था, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा डी नंबर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कहाँ के रहने वाले थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बिहार के रहने वाले थे, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा बी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कुंवर सिंह राजा थे, कुंवर सिंह राजा थे जगदीशपुर के, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा सी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कुंवर सिंह के पिता का नाम क्या था? तो कुंवर सिंह के पिता का नाम साहब ज़्यादा सिंह था, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा सी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिहार की प्रचलित कला क्या है? तो बिहार की प्रचलित कला मधुबनी है, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा ए नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सोनपुर मेला को क्या कहते हैं? तो सोनपुर मेला को हरिहर क्षेत्र मेला कहा जाता है, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा ए नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटना के अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के नेता कौन थे? तो पटना के अठारह सौ सत्तावन स्वतंत्रता संग्राम के नेता जो थे आपको पीर अली खान थे, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा ए नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गोलघर का निर्माण किस गवर्नर जनरल के समय में हुआ था? तो गोलघर का निर्माण जो है लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय हुआ था, इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा सी नंबर। नेक्स्ट वीडियो आपको जल्द ही मिलेगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब एवं लाइक ज़रूर करें।